स्ट्रैटेजी की बात करें तो एक बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक एरिया ऑफ फोकस है सरकार का और हमारे देश का। आपने देखा होगा कुछ सालों में, वो है रेलवेज़। और रेलवेज़ में बड़े सारे इनोवेटिव कदम उठाए जा रहे हैं। मॉडर्नाइजेशन आपके रोलिंग स्टॉक की, एक से एक नए नए डिब्बे आ रहे हैं, हमारे जितने भी स्टेशन हैं उनका मॉडर्नाइजेशन हो रहा है, ओवरऑल ट्रेन्स बढ़ती चली जा रही हैं। और वंदे भारत जो ट्रेन है उसका तो दबदबा आपको एक से एक बढ़कर एक रीजन्स में नज़र आ रहा है। तो हमने सोचा आपके लिए एक बहुत खास मेहमान को लेके आते हैं। ये वंदे भारत ट्रेन सिर्फ सिर्फ भारत में नहीं, बाहर भी बहुत सारी चर्चाएं हो रही हैं और अब इंक्वायरीज आ रही हैं। तो वंदे भारत ट्रेन के एक बहुत ही अहम रोल, किरदार जिन्होंने निभाया है इसके सक्सेस में, आज ऐसे एक शख्सियत हमारे साथ जुड़ रही हैं। हमारे साथ sudhanshu mani जी जुड़ रहे हैं, जो इस पूरे कॉन्सेप्ट के Vande Bharat team high speed trains के आर्किटेक्ट रहे, फॉर्मर जनरल मैनेजर हैं इंडियन रेलवेज़ के और अब मिनिस्ट्री के साथ बहुत क्लोजली काम करते हैं। सुधांशु जी गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे साथ कहाँ से जुड़ रहे हैं? लखनऊ से?
नमस्कार, मैं लखनऊ से जी।
क्या बात है, हमारे होम टाउन से आप जुड़ रहे हैं, तो बहुत खुशी हो रही है आपसे बात करने की।
अच्छा, बहुत बढ़िया।
सबसे पहले ये बताइए कि इस ये पूरे इस कॉन्सेप्ट के सक्सेस का आप किस बात को जिम्मेदारी देंगे, जिम्मेदार ठहराएंगे? क्या ये डिज़ाइन बहुत जोरदार था या बहुत सारी टेक्नोलॉजी गई है इसके अंदर? ये एकदम टेक ऑफ कैसे कर गया और कुछ ही महीनों में ये एकदम हर जगह जहां जाए वंदे भारत ट्रेन की बात हो रही है?
देखिए, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में डिजाइन की, इंजीनियरिंग, मैन्युफैक्चरिंग की एक बहुत अच्छी टीम थी, जो मैंने उसके बारे में कुछ नहीं किया, वो वहां थी। उनके अंदर एक जज्बा था कि एक अच्छी ट्रेन बना के भारत के लिए तैयार की जाए। मौका उनको नहीं मिल पा रहा था, तो उनकी एनर्जी को चैनलाइज करने में मेरी सक्सेस रही और पूरी टीम की सक्सेस रही। और चैलेंजेस बहुत से आए, लेकिन बड़े सिनर्जी के साथ काम किया उन लोगों ने और ये ट्रेन तैयार करके 2018 में आपके आपके सामने आई।
राइट, uh, बिल्कुल, जस्ट स्पीड, बिल्कुल सुधांशु जी, एक और चीज़ बड़ी बात यह है कि टेक्नोलॉजी तो इसमें एक बहुत खास बात है जिसकी चर्चा हो रही है, जिस स्पीड से एग्जीक्यूशन भी सरकार करना चाहती है, बजट में भी खास एलोकेशन लिया गया कि 2000 अप्रैल मार्च तक इस, इस, इसी साल के, इनफैक्ट अगले साल के हर महीने और इनफैक्ट हर वीक पे ये ऐड होती चली जाएंगी।
जी
तो ये जो स्पीड पर भी और नंबर ऑफ ट्रेन्स को बढ़ाने की, फ्रिक्वेंसी बढ़ाने की बात की जा रही है, वो भी एक बहुत खास बात है।
जी जी देखिए, ये सारा ये जो स्पीड बढ़ रही है और और बढ़ेगी, ये सारा इस वजह से है मेनली क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने खुद ये डिक्लेयर किया है कि ये एस्पिरेशनल रिसर्जेंट इंडिया का एक सिंबल है, it's a baby of our own. और उससे सरकार को भी माइलेज मिल ही रही है और लोगों को भी बहुत पसंद आ रही है।
ये आप देख ही रहे होंगे, इसमें और बहुत चर्चा हो सकती है, लेकिन अब 10 चल रही हैं और हर महीने दो तक आईसीएफ पहुंच चुका है और मेरे ख्याल से तीन चार हर महीने तक भी पहुंच जाएगा। तो ये मुझे लगता है 2024 के शुरू होते होते 50 ऐसी ट्रेनें will start criss crossing the country. और ये स्पीड जब प्राइम मिनिस्टर किसी चीज को इनकरेज करेंगे तो पूरा इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, पूरा रेलवे का जो महकमा है वो पूरा उसमें जोर शोर से लग गया है। जी।
ठीक है सुधांशु जी, पहले तो मैं आपका शुक्रिया भी करूंगा, आपने बहुत अच्छी बात बोली। ये एक अच्छे लीडर और एक अच्छे आदमी की पहचान होती है कि वो खुद ना क्रेडिट लेते हुए बल्कि अपनी टीम के साथ वो शेयर करता है, जैसे आपने शुरुआत में कहा। एक चीज़ सर मेरे को आपसे और पता करनी है सुधांशु जी, आ, वंदे भारत को देख के हमको ना आत्मनिर्भर वाली फीलिंग भी आती है।
जी
मेरे को आप थोड़ा सा ये बता सकते हैं कि जब आप इसको डिज़ाइन कर रहे थे, देख रहे थे या इसको बना रहे थे, इसमें से कितना बड़ा हिस्सा विदेशी टेक्नोलॉजी और विदेशी चीज़ों का है और इसमें से देसी जिसे भारत हम कह रहे हैं उसमें इसका कितना बड़ा हिस्सा इसके अंदर लगा हुआ है?
देखिए, दो चीज होती है, कोई चीज आप खुद डिजाइन करके इंजीनियर करके खुद बनाते हैं तो वो एक उसकी कोर वैल्यू है जो कि आत्मनिर्भरता की सही पहचान है मेरे मामले में। स्पिरिट ऑफ आत्मनिर्भरता यही है कि जिसमें आपने डिजाइन यानी प्रोडक्ट आपका है, अब उसमें कुछ पुर्जे जो भारत में नहीं बन सकते हैं वो आपने अपने स्पेसिफिकेशन के हिसाब से बाहर से मंगाए। तो इसमें 80 परसेंट के करीब सब हिंदुस्तानी चीजें लगी थी क्योंकि इंडस्ट्री भी काफी डेवलप हो चुकी थी, और बाकी 20 परसेंट या 17-18 परसेंट ये बाहर से आया। लेकिन जो मैंने कहा मेन इंपॉर्टेंट चीज थी कि ट्रेन की पूरी टेस्टिंग ये सब इंटीग्रल कोच फैक्ट्री के इंजीनियर्स ने की, और ये एक जरूरी है। सिर्फ एक चीज मैन्युफैक्चर करने से आप you can become a factory of the world, लेकिन आप एक लीडर नहीं बन पाएंगे किसी ग्लोबल एरिना में जब तक आप चीज खुद डिजाइन ना करें। तो हम लोग ने ये तय किया था कि अच्छी खराब जो भी बनेगी, वर्ल्ड क्लास शायद नहीं बन पाए, और मैं कहता हूं कि नियर वर्ल्ड क्लास बनी, ये वर्ल्ड क्लास कहना अभी गलत होगा इसको, लेकिन ये पूरी की पूरी हमने बनाई। और इसके बाद it the way is only up, you can only improve. जब आप कोई चीज बाहर से लाते हैं तो आप उसको वैसा बनाने के चक्कर में उससे खराब बनाते हैं। ये हम लोग का एक्सपीरियंस रहा है रेलवेज में जितनी भी टेक्नोलॉजी आई। अब ये चूंकि होम ग्रोन हमारी अपनी टेक्नोलॉजी है, ओनली वे इज अप.
ठीक है, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सुधांशु जी आज समय देने के लिए और ये आज हमसे जुड़ने के लिए। इतने बढ़िया कंट्रीब्यूटर आप हैं इस पूरे कॉन्सेप्ट के, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया और व्यूअर्स तक ये मैसेजिंग भी पहुंचाने के लिए शुक्रिया। चलिए, तो तो वंदे भारत की फ्रिक्वेंसी और नंबर भी अभी तो फिलहाल 10 हैं या 10 हैं और लगातार इन्हें बढ़ाने की बात की जा रही है और इस पर खास जोर सरकार का है।
शुक्रिया फॉर फॉर इनवाइटिंग मी।
ये नई क्रांति है ये पूरे रेलवे वर्ल्ड में।
बहुत ज़बरदस्त है, मतलब हम लोग बुलेट ट्रेन की बात कर रहे हैं, लेकिन ये कितनी फिजिबल है, हाई स्पीड ट्रेन है और ये शॉर्टर डिस्टेंसेस पे मिनी वंदे भारत भी चलने की बात हो रही है। तो ये पूरा एक कॉन्सेप्ट है वंदे भारत का, जो मेरे को लगता है कि नेक्स्ट दो चार साल में कम्प्लीटली रेलवेज को रेवोल्यूशनाइज कर देगा। तो, तो इसलिए बहुत अच्छा लगा जान के कि मणि जी हैं लखनऊ से जुड़ रहे हैं हमारे साथ।
हाँ। <laughs> ठीक।